नमस्कार फेंड मैं हूँ लूसी और अपना चैनल लूसी स्क्रियेशंस में आप सबका स्वागत है आज मैं सिखाऊंगी काटूरी ब्लाउस या ब्रा काटिंग ब्लाउस 40 इंच चेस्ट और 36 इंच वेस्ट का ब्लाउस काटिंग करूँगी यह है वान मिटर का फेब्रिक ब्लाउस का स्लीप के लिए जो फेब्रिक लागेगी वह हम पहले काटिंग कर लेंगे वान फोल्ड किया हुआ है मैं इसको दूसरा फोल्ड करूँगी प्लाउस प्लाउस स्लीप लेंध है 10 इंच और दो इंच एक्स्टा लेंगे टोटल है 12 इंच ढिल इंच मार्क किया आज की एई से स्लीप का भाग हम कट लेंगे यह बदाचे हुए कपड़ा इन मेंसे हम बॉडी का पाट काटेंगे पहले हम बैक पाट काटेंगे यह फोल्ड साइड, फोल्ड किया हुआ साइड से हम भ्लाउज का फूल लेंगे, भ्लाउज का फूल लेंद है 15 इंच, वान इंच एक्ष्टा लेंगे, तो होगा 16 इंच, 16 इंच मार्ट किया, यह से हम 5.5 इंच पे मार करेंगे, यह हमारा सोल्डर, अब हम दोनों लाइन को जोर देंगे, यही से हम 6 इंच पे मार करेंगे, आर्मोल डेद के लिए जोर देंगे, यही से हम 6 इंच पे मार कर रखेंगे, अब हम इस लाइन बड़ाबर चेस्ट लेंगे, चेस्ट है 40 इंच, 40 का चौता भाग का 1 भाग है, 10 इंच, मैं यहां से 10 इंच पे मार किया, वही से हम, और 1.5 इंच एक्स्टा लिया, साइट पे, आप चाहिए 2 इंच रख सकते हो, और 1 इंच फी रख सकते हो, मैं 1.5 इंच रखा, आप इस लाइन को जोर इन कर लिया, अब हम ओइस्ट लेंगे, ओइस्ट है 36, 36 का चौता भाग का 1 भाग है, 9 इंच, 9 इंच, एक इंच डाट के लिए, और 1.5 इंच एक्स्टा, आप आड मोल का सेब देंगे, आप इंच डाउन कर लेना, क्योंकि बाद में अब जब बढ़ा होगे, तब थोड़ा सा डाउन हो जाएगा, अपका आर्म होल, इसलिए मैं थोड़ा डाउन कर लिया, अब हम नेका चौड़ाई लेंगे, था इंच, क्योंकि मैं गलाई का लंबाई ज्यादा नहीं लूंगी, इसलिए मैं था इंच रख रही हूँ, आप डिब नेक करोगे, तो तब दो इंच लेना, बैक नेक डेप्थ लेंगे, 9.5 इंच, इसे भी था इंच पे लेंगे, अब मैं इसे राउंड सेप दूंगी, यह हो गया, बैक पाट का डाफ्टिंग, अब हम इसको काटिंग का लेंगे, अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सबस्क्राइब किजिए, फ्रेंट कोई भी साइज का ब्लाउस काटिंग देखना चाहते हैं, तो प्लीज कमेंट काट के बताना, वह हो गए हमारा बैक पाठ का का ज़िनिंग कोई ही ये साइट करि एक लाइन ड्रॉ कर ले ना इस लाइन से दो इंच अंदर की तरह पी ड्रॉ करेंगे और इहां से हम फाइट इंच पे मार कर लेंगे अब हम बैक पार्ट को ड्राइंग बड़ा बड़ बिठाएंगे अब बैक पार्ट को ड्राइंग कर लेंगे सबसे पहले हम फ्रॉंट नेक लेंगे सिक्स इंच पे मार्किया फ्रॉंट नेक का डेप्ट के लिए इस लाइन को हम सीधर ड्रॉंट कर लेंगे यही से हम 3 इंच पे मार करेंगे और यही से उपर की तरब हाप इंच पे इस हाप इंच को यहां तक मिलाएंगे इस कोने तक और यहां से 2 इंच पे मार करेंगे पहले यहां से 3 इंच पे मार किया अब यहां से उपर की तरब हाप इंच पे मार किया इस कोनाई को मिलाया उसके बाद इस यहां से 2 इंच डाउन किया अब सीधर ड्रो कर लिया लाइन को दोनों साइट पे राउंड सेप देंगे इस पॉइंट के साथ इस पॉइंट को मिलाया और यहां से इसको मिलाएंगे इस पॉइंट से इस लाइन को मिलाएंगे दो साइट पे डाउन सेप दे दिया अब आठ भॉल पे थोड़ा चेंज करेंगे हाप इंच डाउन करेंगे क्योंकि बैक से है फर्ण की तरब थोड़ा ड्राउन होता है, आर्म होल, यहां से 2.75 इंच पे मार्क करेंगे, यहां से हम 6 इंच पे मार्क करेंगे, इस को नहीं से 6 इंच पे मार्क किया, अब एक सिंपिल से लाइन रॉकर राखेंगे, अब हम काटोडी का मार्क लेंगे, छातिया 40 इंच, 40 को 10 से दिभाइड करूंगी, तो होगा 4 इंच, 4 इंच टू करूंगी, तो होगा 8 इंच, यहां से हम 8 इंच का मार्क लेंगे, यहीं से हम 8 इंच पे मार्क करेंगे, अब यहीं से हम 0.8 या 1 इंच आपका चिदना चाहिए, वो सलाई मार्जिन के लिए ले सकते हैं, अब इस पॉइंट और इस पॉइंट का अधा करेंगे, यहां से 1.4 इंच पे मार्क करेंगे, और यहां से भी 1.4 इंच पे मार्क करेंगे, अगर मेरे वीडियो को पसंद आये तो प्लीज लाइक और स्यास जरूर करना, यह हो गया हमारा उपाड का काटोडी, अब नीचे पाड को काटिं करेंगे, इक पॉइंट से हम, फोर पॉइंट फाइप इंच पे मार्क करेंगे, इसलिए मुझे थोड़ा ड्राइंग करने में दिक्का धोड़ा है, काटोन होने से यह नहीं होता, यहां भी 1.4 इंच पे मार्क करेंगे, और यही पे लेंगे, फोर ने 1 इंच, और यही पे लेंगे आधा इंच, यहां से यहां तक जोड़ेंगे, यहां पे थोड़ा ड्राउंड सेप देंगे, यह हो गए हमारा काटोडी का ड्रॉइंग, अब यहां से हम, 6 इंच पे मार्क करेंगे, और यही से हम, 1 इंच पे मार्क करेंगे, अब इसको मिलाएंगे, अब पैक पट को, इस लाइन बड़ा-बड बिठाएंगे, और यही पे मार्क कर लेंगे, यहां पे हुआ 6 इंच, और यहां पे लेंगे हम, 5.25 इंच या 5 इंच, यहां से पोने 1 इंच कम, और 0.75 इंच कम, और यही से हम, हम, हाप इंच, डाउन करेंगे, यह है 1, यह है 2, यह है 3, और यह है 4, ब्लाउस का फॉन पाट का डाफ्टिंग हो गया, अब इसको हम काटिंग करेंगे, उसके बाद बाचे हुए कपड़ों पे इस पाट को रखके, दूसरा पाट को काटिंग कर लेंगे, क्योंकि फेब्रिक को हम सिंगल पाट में ड्रॉइंग किया था, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए, अगर आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लेम हुआ तो जरूर कॉमेंट करके बताना, मैं जरूर रिप्लाइ दूंग करने के पहले हम यहां पे माप ले लेंगे इस कोनाई का माप है 9.5 इंच तो हम आधा हिंच प्लास करेंगे तो होगा 10 इंच तो यह है 10 इंच दो फोल्ड करके राख्खा पहले ही तो बताया था इसका लेंध है 10 इंच, दो इंच राख्खा चलाई के लिए आप हम यहां से 3 इंच डाउन करेंगे इसको नाई से इसको माप कर लेंगे स्लीप ओपन है 11 इंच 11 का हाधा है 5.5 इंच उसी के साथ हम 1.5 इंच एक्स्टा करेंगे तो होगा 7 इंच यह से हम 7 इंच का माप लेंगे थोड़ा डाउन करेंगे यह स्लीप का ड्राप्टिंग आप हम काटिंग करेंगे नेक्स्ट वीडियो में में स्टीचिंग दिखाऊंगी तो यह वीडियो कैसे लागा कमेंट करके जरूर बतेए आज के लिए इतना ही गुड़बाई